नमस्कार में हर्शतिवारी अब है न्यूस के एक सितंबर भुदुवार शाम की बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है आईए देखते हैं दिन भर की ताज़ा खबरें इस बुलेटिन के प्रायो जख है आर की नवास बायार की डेवलोपर्स शांदार घर खरीदें अब अपने बजट में सड़क हाथसे में शिकार घट्या तहसिल के दो गाउं के नौ लोगों का बुधुवार के दोफैर अंतिम संसकार किया गया दोनों गाउं में मृतिकों को अंतिम विदाई देने के लिए हुजुम उमड़ पड़ा एक सांच जब अर्थियां उठी तो लोगों की आँखों से आसु जलक पड़े हर आँख नम हो गई सांसद अनिल फिरोजिया, पूरू सांसद डॉक्टर चिंतमनी मालवे और विधायक रामलाल मालवे भी दोनों गाउं पहुँचे सांसद ने संबल यूजना के पात्र मृतकों के परिवार को 4-4 लाक और यूजना में शामिल नहीं होने वालों के परिजनों के लिए ततकाल 2-2 लाक की राशी इस रिक्ट कराई अंतिम संसकार के लिए नगत 5-5 हजार रुपे भी दिये हाथसे में सजन खेडा के 6 और दौलतपूर के 3 तिर्थी आत्रियों ने दम तोड़ा था इनके परिजन 20 सबरी से पार्थिव देह आने का इंतजार कर रहे थे पूरी रात उन्होंने इंतजार में काटी बुधवार के दोफैर शव वहान और एंबुलेंस शव गाउं पहुचे तो लोगों की रुलाई फूट गए सजन खेडा में एक साथ 6 अर्थियां उठी तो लोगों के आसू बहने लगे यही इस्तिती दौलतपूर की थी सरकार को चुना तो इसलिए गया था कि वह लोगों की समस्याओं को सुलजाएगी लेकिन सरकार सिलेंडर की कीमतों को बढ़ा कर लोगों की मुश्किलें बढ़ा रही है 17 महीने में LPG सिलेंडर की कीमत 354 रुपे बढ़ी है इसकी तुलना में सबसीडी 80% कम हो गई है सरकार के इस महेंगे तोफे से आम आदमी की कमर तूट रही है और वह महेंगाई की चक्की में पिस रहा है दरसल महस 14 दिन के भीतर ही सरकार ने एक बार फिर रसोई गेस के दाम 25 रुपे बढ़ा दिये है ये बड़ोतरी बुद्वार से लागो भी हो गई 17 अगस्त को ही सरकार ने सिलेंडर के दामों में 25 रुपे का एजाफा किया था केवल 17 महीने में ही सरकार 14.2 किलो के LPG सिलेंडर की कीमत में 354 रुपे बढ़ा चुकी है महेंगी गेस से आम आदमी बेहर डरा हुआ है क्योंकि उसकी इंकम कम हो गई है जबकि महेंगाई ने खर्चा बढ़ा दिया है कुल मिला कर इस वक्त को एक आम परिवार के सामने सिलेंडर की कीमत मुसीबल बनका तूट रही है उसका बज़ट पैट्रोल डीजल ने पहले से ही खराब कर रखा है आईए आपको बताते हैं कि कब-कब सरकार ने सिलेंडर के दाम बढ़ा कर आपकी जेप पर ढाका डाला सिलेंडरों की कीमतों में बड़ोतरी का सिलसिला मैं 2020 से शुरू हुआ था तब 590 रुपे के सिलेंडर के दाम में 56 रुपे का एजाफा किया गया था और इसकी कीमत तब 646 रुपे हो गई थी जून में सरकार इस कीमत को राउंड फिकर में ले आई और 4 रुपे बढ़ाते हुए 650 रुपे दाम कर दिया जुलाई में सरकार ने कीवल 2 रुपे दाम बढ़ाए और कीमत 652 रुपे पहुँचा थी अगस्त 2020 में सरकार की दरिया दिली कायम रही और कीमत कीवल 2 रुपे बढ़ी इस तरह सिलेंडर का दाम 654 रुपे हो गया 2020 के नवंबर महिने में सरकार ने कुछ तुफानी करने की कोशिश की और सिलेंडर के दाम सीधे 50 रुपे बढ़ा कर 704 रुपे पहुचा दिये दिसंबर 2020 में सरकार ने फिर जटका दिया और कीमत 50 रुपे बढ़ाती हुए 753 रुपे कर दिया जनवरी 2021 में सरकार ने आम आदमी को रहात दीते हुए कीमत केवल 25 रुपे बढ़ाई और दाम 789 रुपे पहुचा दिया फरवरी 2021 में सरकार ने फिर तुफानी करते हुए तीन बार में 100 रुपे कीमत बढ़ाती हुए सिलेंडर के दाम सीधे 889 रुपे पहुचा दिये मार्श 2021 में केवल 10 रुपे कीमत बढ़ाकर उभोकताओं को रहाद देती हुए सरकार ने कीमत 899 पहुचा दी अप्रेल मही में शांत रहने के बाद सरकार ने जून से फिर से कीमतों में बढ़ोतरी का सिलसिला शुरू किया और तीन महीने में 45.50 रुपे कीमत बढ़ाती हुए दाम 949 रुपे 50 पहसे कर दिये भहराल अच्छे दिन के वादे पर आई सरकार को लिखकर आम आदमी बहुत परिशान है उसे सिलेंडर के दामों में बढ़ोतरी का तौफा करीब करीब हर महीने मिल रहा है ये अलग बात है कि उसका बजट महेंगाई की वज़ा से बिगड रहा है बारत सरकार द्वारा एक जुलाई को 25 रुपे की बढ़ोतरी करके 894 रुपे 50 पहसे किये गए थे जो कि 17 अगस्त में फिर 25 रुपे की बढ़ोतरी की गई और उसके बाद वही सिलेंडर 919 रुपे 50 पहसे हो गया आज 1 सितंबर 2021 को 29 रुपे की बढ़ोतरी की गई है जो कि अब गरेलू सिलेंडर उपभोकताओं को 949 रुपे 50 पहसे में उपलत होगा यह बहरत सरकार का पेट्रोल मंत्रा ले ते करता है और यह कुरूड ओईल के दाम बढ़ने गटने से प्रभावित होते है केंदर सरकार की क्रिशी संबंधी नीतियों से राष्टि स्वयम सेवक संग का अनुशांगिक संगठन भारती किसान संग बेहत खफा है किसान संग 8 सितंबर को देश के 525 जिलों में प्रदर्शन करेगा और किसानों को लाबकारी बुल्ले देने की मांग करेगा बुधवार को प्रेम चाया परीसर में भारती किसान संग ने जिले की निर्वाचन किसान देश भर में होने वाले प्रदर्शन की रूप रेखा बनाई उजेन जिले के लिए एक बार फिर दश्रत पंडिया को अध्धक्ष बनाया गया निर्वाचन के बाद प्रदेश पदाधिकारी दिनेश पालीवाल ने मीडिया को बताया कि लागत की तुलना में किसान को लाबकारी मुल्य बेहत कम मिल रहा है इसके चलते ही 8 सितंबर को आंदूलन किया जाएगा प्रदेश प्रवक्ता भारत सिंग बैस ने कहा कि किसान संग की मांगो को लगाता और नजरांदास किया जा रहा है हमारे प्रदेशन का अधार किसानों को लागत के मताबिक लाबकारी मुल्य दिलाना रहेगा केंदर सरकार 2022 तक किसानों की आयद दुगनी करने का दावा कर रही है लेकिन जमीन पर ऐसी कोई भी योजना नहीं आ रहे इसका ही विरोत करने के लिए देश के 525 जिला मुख्यालें उपर प्रदर्शन किया जाएगा हमारा 8 सितंबर को जो कारिक्रम है लागत के अधार पर लापकारी मुल्य बारती किसान संकी बहुत लंबे समय से मांग चल रही है लगातार बड़तारीन किसानों की दरसाता है कि हम लागत लग रहे है बारिश की खेच के वज़े से उत्पादन गटे का मतलब कहने का यह है कि लागत ज्यादा है उपज कम है ऐसे में हमको लापकारी मुल्य सरकार देना चाहिए उसको अभी उसको लेकर हमने तैसिल केंद्रों पर अजज्जेम को ग्यापन दी है और 8 सितंबर को धरना प्रतिशन हम करने वाले है उसमें इस्थानी इस्तर पर उख्यमंत्री को भी इस बात को लेकर ग्यापन दिया जाएगा कि फसलों का सर्वे कराकर उचिन मुहाज़ा दिया जाए और वीमा क्लेम की राशी का निर्धारन की सानुक किया जाए स्मार्ट सिटी प्रशासंद्वारा खिलाडियों के लिए खोले स्विमिंग पूल में बुदुभार को नेताओं ने भी जमकर ढूब क्या लगाई कैबिनेट मंत्री मुहन यादव ने तिराकी की अलग-अलग विधाओं का प्रदर्शन किया करीब देड़ साल से कुविट प्रोटोकॉल के कारण स्विमिंग पूल बंध है इसके चलते तिराकों को प्रेक्टिस करने में काफे दिकत हो रही थी इसी के चलते दुसरी लहर का प्रकोप कम होनी के बाद स्विमिंग पूल भी खोल दिया गया पूल केवल खिलाडियों की प्रेक्टिस के लिए खोला गया है बुधवार को केबिनेट मंत्री मोहन यादव ने तिराकी में जम कर हाथ दिखाए उन्होंने बैक स्ट्रोक, फ्री स्टाइल, बटरफलाई के साथ गोता भी लगाया केबिनेट मंत्री मोहन यादव ने कहा कि खिलाडियों की प्रेक्टिस के लिए स्विमिंग पूल खुला गया है यादव ने कहा कि उन्होंने भी बच्चों के साथ तेराकी का आनंद लिया हम सब का सोभा गये मेरी अपनी और से एक नई सुईधा की उज्जयन वालों को बढ़ाई और मानी मुख्यमंत्री को बढ़ाई जिन ने सोगा ती सेरो वाले सावन के बाद अब भादो अपने रंग में आता नजर आ रहा है दस दिन में दूसरी बार भादों में भुदुवार के दोफैर जमा जम पानी बरसा बरसात इतनी तेज थी कि 20 फीट दूर कभी कुछ नहीं दिखाई दे रहा था करीब एक घंटे तक शहर में जोड़दार बारिश होती रही अच्छी बारिश के कारण पानी सड़क पर फैल गया और सड़के तरबतर हो गए वैच शाला के मताबिक सुभा के समय 0.4 mm बारिश दर्च की गई उजजें शहर में अभी तक 533 mm बारिश हो चुकी है शहर की उसद बारिश से अभी भी 14 इंच कम पानी बरसा है शहर की उसद बारिश 36 इंच है अभी 22 इंच बारिश हुई है बहराल अच्छी बारिश के बाद मौसम खुश्णुमा हो गया तापमान में कोई तब्दिली नहीं हुई कैबिनेट मंतरी मोहन यादव और विधायक पारस जैन ने की है दरसल यूपी के मुख्य मंतरी योगी आदेते नात ने मतूरा में शराब एवं मास की बिक्री पूरी तरह प्रतिबंधित कर दी है इसके चलते शहर के जन प्रतिनीदी भी उजेन में शराब और मास की बिक्री पूरी तरह बंद करने की मांग कर रहे है कैबिनेट मंतरी मोहन यादव और विधायक पारस जैन जल्द ही इस संबंध में सीम से मुलाकात करेंगे और उजेन के लिए भी मथूरा साही फैसला लागू करने की मांग करेंगे चटी से बारवी क्लास के लिए स्कूल बुद्भार से शुरू हो गए स्कूलों में विध्यारतियों को सूशल डिस्टेंसिंग के साथ प्रविश दिया गया प्रविश से पहले उनके शरीर के तापमान की जाच की गई और स्कूल प्रविश से पहले हाथ सेनिटाइस कराए क्लासों में भी सोशल डिस्टेंसिंग रखी गई टेबल और कुर्सियों के बीच दो से तीन फीट की दूरी रखी गई हाला कि विद्ध्यालइयों में उपस्तिती कम ही रही शास की कन्या हैर सेकेंडरी स्कूल दशे रामिदान के परचार रिय अभी मन्यूव्यास ने बताया कि स्कूल में COVID-SOP के साथ विद्ध्यारथियों को प्रवेश दिया गया प्रवेश से पहले बच्चों के शरीर के तापमान की जाच की गई और हाथ सेनिटाइस कराए गए जिला पंचायत ने 57 सचीव पाच पंचायत समनवय अधिकारी और दो साहय विकास अधिकारियों के तबादले किये हैं यह स्थाना अंतरन तबादला नीती के मुताबिक किये गए है शासर ने 31 अगस तक तबादले करना तैय किया था इसी कड़ी में 6 जनपत पंचायतों में पदस्त ग्राम पंचायत सचीवों को बदला गया है अधिकतर तबादलों में सचीव को जनपत से जनपत की ही ग्राम पंचायतों में पदस्त किया गया है जबकि कुछ की जनपत बदल दी गई है आगर विधायक विपिन वानखेडे ने बुधुवार को NSUI का प्रदेश अध्यक्ष पत छोड़ दिया विधायक बनने के बाद सिवा संगठन कुछ समय नहीं दे पा रहे थे करीब 8 साल सिवा प्रदेश अध्यक्ष पत पर थे NSUI अध्यक्ष केवल 33 साल की उम्र तक ही रहा जा सकता है और वानखेडे उम्र की इस सीमा के पार भी चले गए थे इस्तिफा देने के बाद वानखेडे ने कहा कि युवाओं को मुका देने के लिए उन्होंने पच्छोड़ा है मध्यप्रदेश में नए NSUI प्रदेश अध्यक्ष को लेके प्रक्रिया प्रारम है हमारे नए युवाओं सात्यों का उसर मिलना चाहिए इस बात के भी मैं पूर्ण रूप से समर्तन हूँ और इसी की चलते नए प्रदेश अदेश को लेके प्रक्रिया प्रारम है इसमें कहीं कोई ऐसी बात नहीं है कि कहीं कोई नाराज़की है या कहीं कोई शिक्वा शिकायत है सब परिवार के लोग है और मैं खुझ चाता हूँ आने अरे समय में हमारे किसी नए युवा साथी को एने स्वेल की जिम्मेदारी मिलना चाहिए एहिरवार ने खंडिलवाल का हारपेनहा का समान किया तो आपने देखा हमारा बुलेटिन आपको हमारा बुलेटिन कैसा लगा इसका फीडबेक कमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा कल फिर मिलेंगे नए बुलेटिन के साथ नमस्कार